नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं hair shield anti lice cream wash के बारे में। इसके फ़ायदे, नुकसान, इस्तेमाल करने का तरीका और कितनी बार इसको इस्तेमाल करना चाहिए, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए Apna Doctor Raj को कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, hair shield क्रीम आती है विंग्स कंपनी की। विंग्स कंपनी वही है जिसकी डाइक्लो, डाइक्लोविन प्लस आती है, हरे पत्ते वाली गोली, और दूसरी ओरस और बहुत सारे प्रोडक्ट आते हैं इनके, तो उसी कंपनी की है ये। और इन्होंने बहुत ही बढ़िया ये क्रीम बनाई है। इसका इस्तेमाल दोस्तों सिर में जो जुएँ पड़ जाती हैं, लीखें पड़ जाती हैं, जुओं के अंडे जो होते हैं, उनको मारने के लिए इस्तेमाल की जाती है और इसका रिज़ल्ट भी बहुत बढ़िया देखा गया है। तो पहले मैं इसको थोड़ा सा खोल के दिखा देता हूँ। इस प्रकार से इसकी बॉटल होती है और एक बार में ये पूरी बॉटल इस्तेमाल करनी होती है। साथ में आपको ये कंघी मिलती है जो कि मरी हुई जुओं को बाहर निकालने के लिए इस्तेमाल की जाती है और वैसे भी जुएँ आप इससे निकाल सकते हो। साथ में ये पेपर डाला गया है जिसमें सारा कुछ लिखा हुआ है कि किस प्रकार से इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो दोस्तों, अगर देखिए किसी के भी सिर में अगर जुएँ पड़ गई हैं, लीखें पड़ गई हैं, चाहे वो जेंट्स हो, महिलाएं हों, पुरुष हो या फिर बच्चे हों, बूढ़े हों, सभी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें यह नहीं है स्पेशल लिखा हुआ कि इसको सिर्फ महिलाएं इस्तेमाल कर सकती हैं, सभी लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसमें क्या डला हुआ है। जैसा कि इसमें दोस्तों आप देख रहे हैं, गुलदौड़ी, रीठा और शिकाकाई का इस्तेमाल किया गया है और इसमें कुछ इस प्रकार से और भी इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं, जैसे कि डीएम वाटर, प्रोपलिन, ग्लाई ग्लाइकोल। बहुत सारी लंबी लिस्ट है दोस्तों, आप पॉज करके पढ़ लेना, मैं पढ़ूंगा तो बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा। तो <clears throat> चलिए बात कर लें इसको इसको इस्तेमाल कैसे करना है। तो दोस्तों, ये एक बार में पूरी बॉटल डालनी होती है। सबसे पहले आपने क्या करना है कि अपने बालों को अच्छे से धो लेना है, चाहे आप शैम्पू से धो लीजिए, साबुन से धो लीजिए, जैसे भी आप अपने बाल धोते हो वैसे ही आपने बालों को धो लेना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है कि आपने बालों को तौलिए से साफ़ मतलब पोंछ लेना है पानी, लेकिन पूरी तरह से नहीं पोंछना है, पूरा मतलब सुखाना नहीं है बालों को, हल्का गीला बना रहे बाल, ठीक है, हल्के मतलब मॉइस्चर रहे बालों में, ठीक है। उस उसके बाद क्या करना है आपने कि इस क्रीम को आपने अच्छे से हाथ पे लेके ऐसे और पूरे जड़ों में, पूरे सिर में फैला देना है आपने, ठीक है। अच्छे से मसाज करनी है। और फिर क्या करना है आपने कि 10 मिनट तक इसको छोड़ देना है वैसे ही। 10 मिनट तक आपने बालों को अपने लपेट लीजिए ऊपर, अगर महिलाओं को लगाना है या फिर किसी को भी लगाना है, 10 मिनट छोड़ना है, ठीक है। 10 मिनट के बाद आपने क्या करना है कि इसको अच्छे से धो लेना है, ठीक है। और जैसा कि आप देख रहे हैं इस पर भी लिखा हुआ है कि 10 मिनट तक छोड़ना है, 10 मिनट के बाद आपने धोना है, ठीक है। और अगर बच्चों वगैरह को लगाना है तो आधी बॉटल हो जाएगी मेरे ख्याल से। और जेंट्स के सिर में लगाना है, जैसे लड़कों लड़कों को लगाना है तो वो भी आधा बॉटल हो जाएगी, क्योंकि उनके बाल छोटे होते हैं। लेकिन लेडीज़ महिलाओं को, जो लड़कियां होती हैं, उनको पूरी बॉटल ही लगेगी, ठीक है। तो 10 मिनट के बाद आपने धो लेना है और पोंछ लेना है बालों को अच्छे से, ठीक है। इससे क्या होगा कि जुएँ जो होगी वो पूरी तरह से मर जाएंगी, लीख भी मर जाएंगी, जो अंडे होते हैं जुओं के वो भी ख़त्म हो जाएंगे बिल्कुल। फिर क्या करना है कि इस कंघी की मदद से पूरी मरी हुई जुएँ निकाल देनी है बाहर, ठीक है। दोस्तों इसमें वैसा कुछ भी नहीं लिखा हुआ है कि आपने इतने दिन ही इस्तेमाल, मतलब एक बार ही इस्तेमाल करना है। अगर देखिए, अगर थोड़ी बहुत रह जाती हैं जुएँ तो आप एक काम करना कि अगले हफ्ते फिर से इस्तेमाल कर लेना। अगले हफ्ते यानी कि जैसे आपने संडे को इस्तेमाल किया तो अगले संडे को फिर से इसको लगा लेना, ठीक है। इससे क्या होगा कि जुएँ जो थोड़ी बहुत रह गई हैं वो भी निकल जाएंगी पूरी तरह से और दोबारा भी नहीं होंगी, ठीक है। तो जुओं के लिए तो यह बहुत बढ़िया दवाई है, कई पेशेंट को दी गई है तो उनको बहुत अच्छा आराम लगा है इससे और दोबारा जुएँ भी नहीं हुई हैं इससे, ठीक है। तो देखिए इसका वैसे कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं देखा गया है, फिर भी अगर आपको इसको लगाने से सिर में खुजली होती है या रेडनेस आती है, लाल दाने निकलते हैं, तो आप इसे बंद करके अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइएगा। तो आज के लिए बस दोस्तों इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।